हेलो माय सेल्स, कैसे हो आप सब? आई होप सब बहुत ही अच्छे होंगे, पढ़ाई भी सबकी बहुत अच्छी चल रही होगी। तो आज का जो हमारा ये सेशन होने वाला है, ये हमारा लेक्चर सिक्स होने वाला है How do Organism Reproduce का, जिसमें हम पढ़ेंगे रिप्रोडक्टिव चेंजेस फीमेल में, और मेनली हम उसमें पढ़ेंगे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में कि उसके पार्ट्स क्या-क्या होते हैं, उससे रिलेटेड सारे टर्म्स को पढ़ेंगे। और इन बिटवीन मैं आपको सारे वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस भी बताऊंगी कि किस तरीके से आपके एग्जाम में वो पूछे जा सकते हैं आपको। तो बिना टाइम वेस्ट करे हम स्टार्ट करने जा रहे हैं अपना सेशन, लेकिन उससे पहले मैं आपको बोल दूं कि सेशन इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो be there from the beginning to the end of the session, वो सारे क्वेश्चन जानने के लिए जो इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। चलो moving forward to our session, जो कि है learning is never done without errors and defeat. Exactly, बहुत सारे बच्चे आप में से ऐसे होते हैं जिनको डाउट होता है कि मतलब मुझसे इतनी सारी मिस्टेक्स हो रही हैं तो मैं गलत तरीके से तो अपनी प्रिपरेशन नहीं कर रहा, लेकिन ऐसा सोचने की नीड नहीं होती है। ऐसा सोचने की नीड होती है कि आपसे जो गलतियां हो रही हैं मैं उसको ठीक कैसे करूं, अपने एरर्स और डिफीट को कैसे ठीक करूं और अपनी लर्निंग वापस से कंटिन्यू कर सकूँ। ठीक है, तो बस हमारा ये प्यारा सा मोटिवेशनल कोट हमें यही समझा रहा है कि हमें क्या करना है, अच्छे से प्रिपरेशन करना है और ल-, अगर हमसे मिस्टेक्स हो भी रही हैं तो उनको ठीक करना है। चलो moving forward to our female reproductive system. तो अब मुझे कौन-कौन बता सकता है कि फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पार्ट्स क्या-क्या होते हैं? तो सबसे पहला पार्ट तो हमारा क्या होता है, ओवरी, है ना। टू पेयर्स ऑफ ओवरीज होती हैं, ठीक है, फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में। उसके बाद क्या होता है, फेलोपियन ट्यूब। ये फेलोपियन ट्यूब को हम क्या बोलते हैं, और ओविडक्ट। फेलोपियन ट्यूब को हम ओविडक्ट भी बोलते हैं। उसके बाद आता है यूट्रस, हमारा यूट्रस, फिर आता है सर्विक्स और उसके बाद आता ही है वेजाइना। ठीक है, तो ये सारे हमारे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के पार्ट्स हो जाते हैं, जिसमें से सबसे पहला पार्ट होता है ओवरी, उसके बाद आता है फेलोपियन ट्यूब, फिर आता है यूट्रस, फिर आता है सर्विक्स और फिर आता है वेजाइना। अब आपके एग्जाम में ना इन सारे पार्ट से ना ऐसे क्वेश्चन आ सकता है कि मतलब ओवरी का फंक्शन क्या है या ओवरी काम क्या करती है, मेन फंक्शन क्या है, फंक्शंस पूछे जा सकते हैं सबका नाम लिख करके कि डिफाइन ओवरी या write the function about the ovary, fallopian tube या यूट्रस, सर्विक्स, वेजाइना। ठीक है, तो ओवरी का फंक्शन क्या होता है हमारा, ठीक है, तो देखो पहला तो हमारा ये है हमारा फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम, जिसमें अभी मैंने आपको बताया कि ओवरी होती है, फेलोपियन ट्यूब होता है जिसको हम लोग ओविडक्ट भी बोलते हैं, उसके बाद आता है यूट्रस, फिर सर्विक्स और फिर वजाइना। तो अब आपके एग्जाम में ना क्वेश्चन इस टाइप से पूछा जाता है कि आपको ये डायग्राम दे दिया जाएगा और ये डायग्राम में लेबलिंग कर दी जाएगी कि कह दिया जाएगा ये ए वाला जो पार्ट है, ए वाले में लिखा होगा कि यूट्रस है, तो ये यूट्रस हमारा फंक्शन क्या करता है, ठीक है। बी लिख दिया जाएगा यहाँ पे, ये ओवरी फंक्शन क्या करती है हमारी, यहाँ पे सी लिख दिया जाएगा फेलोपियन ट्यूब क्या फंक्शन करता है। इस तरीके से आपके ये, अ, लेबलिंग के क्वेश्चन वाले में आपसे हर एक पार्ट का वो फंक्शन पूछ सकते हैं, ठीक है। तो now we know that ovary हमारी क्या है, ओवरीज, एक तो ये ओवरी होती है, एक ये ओवरी होती है, टू पेयर्स ऑफ ओवरीज होती हैं, and these ovaries produce the female germ cells. Ovary क्या प्रोड्यूस करती है? Female germ cells. इन फीमेल जर्म सेल्स को हम क्या बोलते हैं? हम इन फीमेल जर्म सेल्स को गैमीट्स भी बोलते हैं। ये गैमीट्स क्या होते हैं हमारे? ये गैमीट्स वो जर्म सेल्स होते हैं जो रिप्रोडक्शन में क्या करते हैं? हेल्प करते हैं। They helps in the reproduction, ठीक है। तो जर्म सेल को हम सेक्स सेल्स भी बोलते हैं, गैमीट्स भी बोलते हैं। और ये गैमीट्स कौन से होते हैं? ओवा या एग होती है हमारे फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में, वुमेन्स में। और ये काम क्या करती हैं? ये गैमीट्स होती हैं जो रिप्रोडक्शन में हेल्प करती हैं, ठीक है। स्पीशीज़ की कंटिन्यूटी को बढ़ाने के लिए, बनाने के लिए ये गैमीट्स रिस्पॉन्सिबल होती हैं। Apart from this germ cell, they also produce the hormones. ये hormones भी produce करती हैं। कौन? ओवरी। तो दो फंक्शन हमारे क्या हो गए ओवरीज के? It produces ova या एग, जिसको ओवा या एग भी बोलते हैं, ओवम भी बोलते हैं, और हार्मोन्स प्रोड्यूस करते हैं। कौन कौन से दो हार्मोन्स होते हैं? ईस्ट्रोजन होता है और प्रोगेस्ट्रॉन होता है। कौन से दो हार्मोन्स होते हैं? ईस्ट्रोजन और प्रोगेस्ट्रॉन। तो ओवरी का फंक्शन अगर आपसे पूछा जाएगा एग्जाम में लेबल करके कि ये पार्ट का नाम लिखो, आपने लिख दिया ओवरी, फिर उसके बाद वो आपसे फंक्शन पूछा है तो क्या फंक्शन हो जाएगा? It produces mature germ cells या गैमीट्स प्रोड्यूस करता है आपका। और क्या प्रोड्यूस करता है? हार्मोन्स। कौन से दो हार्मोन्स होते हैं हमारे? ईस्ट्रोजन एंड प्रोगेस्ट्रॉन। तो ठीक है, ये आ गया होगा समझ में कि ओवरी क्या होती हैं और फंक्शंस होते हैं। ये ओवरी क्या प्रोड्यूस करती हैं? ओवा या फिर एग, और हार्मोन्स प्रोड्यूस करती हैं। चलो, तो moving forward to the next part कि हमारा फेलोपियन ट्यूब अब क्या करता है। किसी को पता है फेलोपियन ट्यूब में क्या होता है? आपके एग्जाम में क्या कर दिया जाएगा, अब इसको बी मार्क करके आपसे पूछ लिया जाएगा कि ये पार्ट का नाम बताओ क्या होता है, और उसके बाद आपसे पूछा जाएगा कि ये फेलोपियन ट्यूब एक्चुअली करती क्या है। ठीक है, तो कोई बता सकता है मुझे कि फेलोपियन ट्यूब का काम क्या होता है? हम्म हम्म तो फेलोपियन ट्यूब का जो काम होता है वो होता है they are the site of आप बोल सकते हो साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन, फर्टिलाइजेशन की साइट होती है ये। फर्टिलाइजेशन की साइट का मतलब होता है कि आपका जो एग को कौन फर्टिलाइज करता है, स्पर्म। तो fusion of egg and ovum, sorry fusion of male and female gamete जो होता है वो मेनली फेलोपियन ट्यूब में होता है। किस में होता है? फेलोपियन ट्यूब में होता है। बड़ा हौच-पौच हो गया, जरा मैं क्लियर कर दूं स्क्रीन को। तो फेलोपियन ट्यूब का क्या फंक्शन हो गया हमारा, ये होता है साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन। किसका साइट होता है? फर्टिलाइजेशन का, जिसमें ओवा और एग, ओवा और स्पर्म मिलकर के क्या फॉर्म करते हैं हमारे, जाइगोट फॉर्म करते हैं। क्या फॉर्म करते हैं? जाइगोट की फॉर्मेशन करते हैं हमारा। कहाँ पे? यहाँ पे ये फेलोपियन ट्यूब है, यहाँ पे एग प्रेजेंट होता है, स्पर्म्स यहाँ से आते हैं और ये स्पर्म्स आकर के एग को फर्टिलाइज करते हैं। तो साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन हो जाता है हमारा फेलोपियन ट्यूब, ठीक है। यूट्रस तो क्या होता है, यूट्रस हमारा बैग लाइक स्ट्रक्चर होता है, मस्कुलर बैग लाइक स्ट्रक्चर, जिसमें मतलब आपका जाइगोट जो फॉर्म हो गया है वो धीरे धीरे करके डिवाइड होगा, एम्ब्रियो बनाएगा, वो एम्ब्रियो जाकर के यूट्रस में लिंक हो जाता है, ठीक है। किससे लिंक हो जाता है? तो जो यहाँ पे आपका जाइगोट जो बना वो यहाँ आता है यूट्रस में और यूट्रस की वॉल के साथ अटैच हो जाता है। तो यूट्रस क्या करता है ना, लिंक होता है। यूट्रस में क्या होता है, जाइगोट और एम्ब्रियो क्या हो जाते हैं, यूट्राइन वॉल से लिंक हो जाते हैं, ठीक है। जाइगोट में, यूट्रस में एम्ब्रियो जो होता है इस पे आकर के अटैच हो जाता है, ठीक है। तो अब आपका होता क्या है, अब देखो हमारा जो ओवम होती है, अब हमने अभी हमने क्या पढ़ा, हमने पढ़ लिया ओवरी। ओवरी क्या करती है, ओवा और हार्मोन्स प्रोड्यूस करती है। फेलोपियन ट्यूब क्या होते हैं, साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन होते हैं, जिसमें ओव, ओवरी से एग आता है फेलोपियन ट्यूब में और फेलोपियन ट्यूब में हमारी स्पर्म आती है। स्पर्म कहाँ से आती है, देखो। अच्छा, अब आप लोगों को एक चीज़ बता दूँ जो आपके यूजुअली स्कूल में टीचर्स अवॉइड कर देते हैं कि ये जो वजाइना होता है ना और ये सर्विक्स होता है, ये बर्थ कैनाल होती हैं। क्या होती हैं? ये बर्थ कैनाल होती है। मतलब जो बच्चा आपका पैदा होता है ना वो यहाँ से ही आता है, बाहर निकलता है। जब वो फुल्ली डेवलप हो जाता है ना यूट्रस में, तो वो जो बाहर आता है बॉडी में से वो इन्हीं दोनों पार्ट में से आता है, सर्विक्स से और वजाइना से। अब जो होता है, आप ये सोच रहे होगे कि स्पर्म ओवम को एग एग को फर्टिलाइज कैसे करता है, तो देखो कैसे करता है। होता क्या है ना, जो पीनिस होती है, मेल पीनिस जो होती है वो इसमें इंसर्ट होती है, ठीक है। ये मेल पीनिस यहाँ से ये पीनिस इंसर्ट की जाती है और ये पीनिस फिर क्या रिलीज करती है, स्पर्म्स रिलीज करती है, जो जाकर के यहाँ पर जो एग प्रेजेंट होता है उसको जा करके फर्टिलाइज कर देता है। तो अब स्पर्म ने इस तरीके से एग को फर्टिलाइज कर दिया और किसका फॉर्मेशन हो गया, जाइगोट का। हमें पता है कि फर्टिलाइजेशन क्या होता है, fusion of male and female gamete is known as fertilization. और फर्टिलाइजेशन में हमारा क्या बनता है, जाइगोट की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, तो अब आपके स्कूल में जो मैम आप लोगों को बड़ा शर्मा करके बताती हैं, कभी-कभी बताती भी नहीं है कि स्पर्म एग तक कैसे पहुंचता है। वो ऐसे पहुंचता है कि penis is inserted into the vagina, फिर वहां से रिलीज होता है स्पर्म, जो स्पर्म ट्रेवल करके जाता है एग के पास और उसको फर्टिलाइज करता है। चलो moving forward to the next part. अब देखो होता क्या है, अब मैं आपको एक इंटरेस्टिंग सी बात बताती हूँ कि जो फीमेल्स होती हैं when they are in the uterus, वो अपने जब मम्मी के पेट में होते हैं, जब अपने यू, अ, मम्मी के यूट्रस में होती हैं, डेवलप हो रही होती हैं, तो वो एम, अ, एम्ब्रियो के टाइम पे ही, एम्ब्रियोलॉजिकल स्टेट में ही उनके ना सारे एग्स डेवलप हो जाते हैं, बनने लग जाते हैं। मतलब जैसे कि मेल में क्या होता है ना, sperms throughout the life produce होते हैं, sperms throughout the life produce होते हैं मेल्स में, जो कि प्यूबर्टी के बाद होता है, ठीक है। लेकिन फीमेल्स में ऐसा नहीं होता है। फीमेल्स में जब वो ब-, अ, पैदा हो रही होती हैं या पैदा होने से पहले जो एम्ब्रियोलॉजिकल स्टेट होती है उनकी, जब वो अपने मदर के वूम्ब में होती हैं, पेट में होती हैं, तब वहाँ पर क्या, वहाँ पे क्या होता है, वहाँ पर ही धीरे धीरे ये एग्स क्या हो जाते हैं, ओवम क्या होने लगते हैं, बनने लग जाते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि थाउजेंड्स ऑफ इमैच्योर एग्स और ओवा ऑलरेडी प्रेजेंट होते हैं फीमेल के ओवरीज में। जब वो बन, जब वो पेट में होती हैं, अपने मदर के जब पेट में होती हैं, तभी सारे एग्स और ओवम उनके इमैच्योर स्टेट में बन जाते हैं। किसमें, उनकी ओवरीज में। दो ओवरीज थी तो दोनों ओवरीज के अंदर, अ, लिमिटेड अमाउंट ऑफ ओवम या एग प्रेजेंट होते हैं, जो कि कब मैच्योर होते हैं, प्यूबर्टी के बाद मैच्योर होते हैं। जबकि मेल्स में ऐसा नहीं होता है। मेल्स में प्यूबर्टी के बाद जो उनका स्पर्म, अ, फॉर्मेशन होता है वो थ्रू आउट द लाइफ हो रहा होता है। मतलब फीमेल्स प्रेग्नेंट सिर्फ एक एज तक हो सकती हैं, मतलब 35 टू 45 तक के, अ, 45 या 50 तक के एज तक, अ, 50 तो नहीं होता है, 40 टू 45 तक के एज तक ना वो सिर्फ प्रेग्नेंट हो सकती हैं, उसके बाद वो, अ, वूम में बच्चा कैरी नहीं कर पाती है। लेकिन मेल्स में ऐसा नहीं होता। मेल्स में वो फादर कभी भी किसी भी एज में बन सकते हैं, 100-200 साल के एज में, इतना तो जीते नहीं है, लेकिन उस एज में बन सकते हैं, क्योंकि मेल्स में स्पर्म का फॉर्मेशन प्यूबर्टी के बाद थ्रू आउट द लाइफ होता है, लेकिन फीमेल्स में ऐसा नहीं होता है। उनके जो इमेच्योर एग्स हैं वो उनके बर्थ के टाइम पे ही बन जाते हैं कंप्लीट, और जैसे ही प्यूबर्टी होती है तो few of these eggs start maturing. Few of these eggs start maturing का मतलब ओवरीज जो दो थी ओवरीज हमारी, ये दो ओवरीज हमने देखी, ये एक ओवरी थी, ये दूसरी ओवरी थी। इसमें जो एग्स है ना, एक मंथ में एक बार इससे एग रिलीज होगा, दूसरे मंथ में इससे होगा, फिर इससे होगा, फिर इससे होगा। अब क्या है, लिमिटेड अमाउंट ऑफ एग्स होते हैं, तो इसीलिए एक ओवरी में से एक एग आ रहा है पर मंथ और दूसरी ओवरी में से दूसरा एक एग आ रहा है दूसरे मंथ। तो हर मंथ में एक एग रिलीज होता है ओवरी में से, और ये दोनों ओवरीज में से एक एक करके रिलीज होता है। जैसे कि ए, पहले मंथ में एक ओवरी से रिलीज हो गया तो दूसरे मंथ में दूसरे ओवरी से, फिर तीसरे मंथ में एक ओवरी से, फिर चौथे मंथ में ऑल्टरनेटिवली ओवरीज में से एग रिलीज होते हैं। क्योंकि एग लिमिटेड होते हैं तो वो लिमिटेड स्टॉक को उनको यूज करना होता है, देखना होता है, इसी में से, इसीलिए एक ओवरी में से एक ही एग निकलता है, फिर दूसरे मंथ में दूसरी ओवरी से दूसरा एग निकलता है। ठीक है, ovary produce one egg every 28 days. 28 days मतलब एक मंथ में एक एग जो होता है, एक एग ओवरी बनाती है और वो रिलीज करती है हमारी। ठीक है, तो क्या हो गया, जितने भी एग्स प्रेजेंट होते हैं फीमेल्स में वो ऑन बर्थ के टाइम पे ही प्रेजेंट होते हैं उनकी ओवरीज में, और वो uh, ये जो एग्स होते हैं ये लिमिटेड नंबर ऑफ होते हैं, और ये मैच्योर कब होते हैं, जब वो प्यूबर्टी की एज में पहुंच जाती हैं। ठीक है, चलो तो अब हम आ जाते हैं इंसेमिनेशन पे। ठीक है, इंसेमिनेशन क्या होता है? देखो इंसेमिनेशन अभी मैंने बताया कि इंसेमिनेशन का मतलब होता है जो पीनिस में से स्पर्म रिलीज होता है। ठीक है, स्पर्म जो रिलीज होता है वो ट्रैवल करके जाता है वेजाइनल पैसेज से और ओविडक्ट तक, और किसको, एग को फर्टिलाइज करता है। क्या करता है? एग को फर्टिलाइज करता है। इस प्रोसेस को हम इंसेमिनेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? इंसेमिनेशन कहते हैं। तो अब देखो होता कैसे है इंसेमिनेशन। अभी मैंने बताया कि पीनस ना इस वजाइना में इंसर्ट होती है, ठीक है, ड्यूरिंग द कॉप्यूलेशन जिसको बोलते हैं। ये पीनस क्या करती है, फिर स्पर्म रिलीज करती है, और ये स्पर्म क्या करता है, एग के पास ट्रैवल करके जाता है और उसको क्या करता है, फर्टिलाइज करता है। और आफ्टर फर्टिलाइजेशन हमारा क्या फॉर्मेशन होती है, जाइगोट की फॉर्मेशन होती है, जाइगोट की फॉर्मेशन होती है। ठीक है, अब आपको पता है ये जाइगोट कितने, इसमें कितने क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं, टू एन क्रोमोसोम्स प्रेजेंट होते हैं। तो मतलब एक मेल होता है, एक फीमेल होता है। मेल हमारा टू एन होता है, फीमेल भी हमारी टू एन ही होती है। लेकिन मेल, मेल के जो स्पर्म होते हैं ना, उसमें सिर्फ N number of chromosomes present होते हैं, और फीमेल के जो एग होते हैं ना, उसमें भी सिर्फ एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स ही प्रेजेंट होते हैं। ये एन और एन मिला करके हमारा ये टू एन मिला बनाता है। अब क्वेश्चन ये आता है कि मेल्स में टू एन क्रोमोसोम थे, ठीक है, लेकिन स्पर्म्स में एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स कैसे हो गए? तो इसका आंसर ये है कि मेल्स में जो ये गैमीट फॉर्मेशन होती है, टेस्टीज होती हैं मेल्स में, ये टेस्टीज क्या है ना, मियोटिकली डिवाइड होती है। मियोटिकली डिवाइड होने के बाद क्या बनाती हैं, स्पर्म्स बनाती हैं, और इसमें ना ये क्रोमोसोम का नंबर आधा हो जाता है, हाफ हो जाता है।
ठीक है, क्या हो जाता है, हाफ हो जाता है। तो टू एन के बाद ये एन बन जाती है। ऐसे ही फीमेल्स में भी मियोटिक डिवीजन होता है ओवरीज में, और ओवरीज मियोटिक डिवीजन करने के बाद जो two n number of chromosomes होते हैं वो एन नंबर ऑफ क्रोमोसोम्स में कन्वर्ट हो जाते हैं। और ये क्या फॉर्म है, हमारा जब भी फ्यूजन होता है स्पर्म का ओ एग के साथ, तो ये क्या करवाता है, फर्टिलाइजेशन करवाता है। और ये फर्टिलाइजेशन के बाद किसकी फॉर्मेशन होती है, जाइगोट की फॉर्मेशन होती है, जिसमें two n number of chromosome होते हैं। तो अब आपसे ना एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि what is the difference between fertilization and insemination. ये आपसे पूछा जा सकता है कि फर्टिलाइजेशन और इंसेमिनेशन के बीच में डिफरेंस क्या होता है। तो डिफरेंस बहुत बेसिक सा है। इंसेमिनेशन का मतलब होता है कि जब स्पर्म एग को फर्टिलाइज कर रही होती है, स्पर्म एग को फर्टिलाइज कर रही होती है भी नहीं कहेंगे, when penis is inserted into the vagina, और वो पीनस फिर इंसर्ट होने के बाद स्पर्म रिलीज करती है और ये स्पर्म जा करके एग को क्या करता है, एग के पास जाता है और एग को फर्टिलाइज कर देता है। तो फर्टिलाइजेशन होता है fusion of male and female gamete, जबकि इंसेमिनेशन होता है travelling of the sperm from penis to the oviduct for the fertilization process. Insemination fertilization करवाता है, और फर्टिलाइजेशन क्या होता है, मेल और फीमेल गैमीट का फ्यूजन होता है, जो कि हमारा क्या बनाता है, जाइगोट बनाता है। और जाइगोट ना एक सिंगल सेल होता है, देख रहे हो, मतलब हम एक सिंगल सेल से पैदा हुए हैं, ये सिंगल सेल ही बार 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 डिवाइड होकर के हमारा बड़ा सा ऑर्गेनिज्म आप जैसे प्यारे प्यारे बच्चे बनाता है। ठीक है, तो ये समझ में आया कि क्या था इंसेमिनेशन हमारा। चलो, तो moving forward to our next important सा टॉपिक, जिसको हम क्या बोलते हैं, इम्प्लांटेशन। ठीक है, अब हम इम्प्लांटेशन पढ़ेंगे, लेकिन इम्प्लांटेशन से पहले मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछना चाहती हूँ कि क्या पता आप लोगों को डिफरेंस पता है जाइगोट का, एम्ब्रियो का और फीटस का? पता है किसी को जाइगोट का, एम्ब्रियो का और फीटस का डिफरेंस क्या होता है? तो ये ना क्वेश्चन जनरली पूछा जाता है कि एक मार्क्स में या दो मार्क्स में या तीन मार्क्स में भी पूछा जा सकता है, और इवन आपके एमसीक्यू के फॉर्म में भी पूछा जा सकता है कि व्हाट इज एम्ब्रियो या what is zygote, what is foetus, ये सब पूछा जा सकता है। तो ये जो जाइगोट होता है ना, ये सिर्फ सिंगल सेल होता है। क्या होता है ये? सिंगल सेल होता है हमारा जाइगोट, सिर्फ सिंगल सेल होता है। जबकि ये जो एम्ब्रियो होता है ना, ये एम्ब्रियो क्या करता है, ये एम्ब्रियो ना बॉल्स ऑफ सेल्स होते हैं। बॉल्स ऑफ सेल्स का मतलब क्या होता है, ये जो जाइगोट बना ना हमारा, फ्यूजन ऑफ मेल और फीमेल गैमीट से ये डिवाइड होने लग जाता है, सेल डिवीजन परफॉर्म करता है और क्या बनाता है, एम्ब्रियो बनाता है।
ठीक है, ये एम्ब्रियो क्या करता है फिर धीरे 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 करके ना यहाँ ओवरी में से निकल करके, अब ये फेलोपियन ट्यूब थी, ये फेलोपियन ट्यूब में हमारा, अ, फ-, साइट ऑफ फर्टिलाइजेशन हुआ जिसमें जाइगोट की फॉर्मेशन हुई। ये जाइगोट क्या करता है ना, धीरे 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 करके ना डिवाइड होता है, डिवाइड होने के बाद और आ जाता है यहाँ, कहाँ पे, यूट्रस में आ जाता है। कहाँ आ जाता है हमारा, यूट्रस में आ जाता है। ये यूट्रस है हमारा, ये यूट्रस में आ जाता है कौन, एम्ब्रियो। यहाँ पर बना था हमारा जाइगोट, है ना। ये जाइगोट धीरे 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 करके इसने सेल डिवीजन परफॉर्म किया और एम्ब्रियो बना लिया। ये एम्ब्रियो क्या करता है ना, ये, ये आपको दिख रही है ये यूट्रस, इसके साथ जाकर के अटैच हो जाता है। क्या करता है, यूट्राइन वॉल के साथ अटैच हो जाता है। इसी को ही हम इम्प्लांटेशन बोलते हैं। जब फर्टिलाइज एग जाइगोट हमारा यूट्रस में ट्रैवल करता है फेलोपियन ट्यूब से, उसी को ही हम इम्प्लांटेशन कहते हैं। ये जाइगोट हमारा बहुत बार डिवाइड हुआ, उसने बॉल्स ऑफ सेल बना लिए जिसको हम एम्ब्रियो कहते हैं। ये एम्ब्रियो फिर ओविडक्ट्स में से, ओविडक्ट में से निकल करके यूट्रस में आता है और यूट्रस में जाकर के यूट्राइन वॉल के साथ अटैच हो जाता है। और यूट्राइन वॉल के साथ अटैच होने के इस प्रोसेस को ही हम इम्प्लांटेशन बोलते हैं। चलो, I hope सबको ये सब समझ में आया होगा कि इम्प्लांटेशन क्या होता है, जाइगोट क्या होता है, एम्ब्रियो क्या होता है। अब बचा हमारा फीटस, कि फीटस क्या होता है हमारा। अब एम्ब्रियो हमने पढ़ लिया, बॉल्स ऑफ सेल्स होते हैं। ये जो एम्ब्रियो होता है ना, ये फर्दर डिवाइड करता है। फर्दर डिवाइड करने के बाद ना बेबी के, बेबी भी नहीं बोलेंगे, फीटस के ऑर्गन्स बनाता है। क्या बनाता है, ऑर्गन डेवलपमेंट करता है। तो फीटस कुछ नहीं होता है ना, ये बच्चा होता है जिसमें ना ऑर्गन डेवलप हो रहे होते हैं। क्या हो रहे होते हैं, ऑर्गन्स डेवलप हो रहे होते हैं। ठीक है, तो हमारा डिफरेंस क्या हो गया जाइगोट में, जाइगोट सिंगल सेल होता है, एम्ब्रियो हमारा बॉल्स ऑफ सेल्स होते हैं, और फीटस हमारा वो, अ, बेबी, वो हमारा अनबॉर्न चाइल्ड होता है जिसमें ऑर्गन्स डेवलप हो रहे होते हैं। ठीक है, तो फीटस क्या होता है, एग्जाम में बेबी मत लिख करके आना, फीटस ही लिख करके आना। बेबी साइंटिफिक वर्ड नहीं होता है, वो नहीं यूज़ किया जाता है, इसीलिए, अ, बेबी मैंने मना किया, आपको फीटस बोला। तो ये जो फीटस होता है ना, ये अनग्रोन चाइल्ड होता है जिसमें ऑर्गन डेवलपमेंट हो रहा होता है, हार्ट आ रहा होता है, किडनीज बन रही होती हैं, लंग्स बन रहे होते हैं, धीरे धीरे करके उसमें ऑर्गन्स डेवलप हो रहे होते हैं। और ये कहाँ बन रहा होता है फीटस हमारे यूट्रस के अंदर। ठीक, समझ में आया? चलो moving forward to our next development. ये मैंने आपको अभी बताया था कि क्या होता है हमारा मेल और फीमेल क्या रिलीज करते हैं, ये स्पर्म रिलीज करता है और फीमेल क्या करती है, एग रिलीज करती है, और ये दोनों मिला करके किसका फॉर्मेशन करते हैं, जाइगोट का फॉर्मेशन करते हैं। तो फर्टिलाइजेशन मैंने क्या बताया था, fusion of male and female gamete fertilization होता है, जिस जो क्या फॉर्म करता है, जाइगोट फॉर्म करता है। ये जाइगोट हमारा क्या करता है, डिवाइड करता है, सेल डिवीजन परफॉर्म करता है और हमारा क्या बनाता है, एम्ब्रियो बनाता है। यही एम्ब्रियो धीरे धीरे करके ऑर्गन डेवलपमेंट करने लगता है। ऑर्गन डेवलपमेंट कैसे करता है, सेल डिवीजन के थ्रू। जैसे जाइगोट था सिंगल सेल, वो डिवाइड होकर के एम्ब्रियो बना रहा था, वैसे ही एम्ब्रियो भी बहुत बार डिवाइड कर करके कर करके क्या बनाने लगता है, फीटस बनाने लग जाता है। तो फीटस वो अनबॉर्न चाइल्ड होता है जिसमें ऑर्गन डेवलपमेंट हो रहा होता है। लेकिन आप चाइल्ड या बेबी नहीं लिख के आ सकते हो, तो फी, फीटस क्या होता है, डेवलपिंग फीटस कह सकते हो उसको, जिसमें ऑर्गन डेवलपमेंट हो रहा होता है। ठीक है, तो क्या होता है, फर्टिलाइज सेल जो होता है वो जाइगोट होता है, जो धीरे धीरे करके डिवाइड होता है और एम्ब्रियो फॉर्म कर रहा होता है, और एम्ब्रियो लेटर डेवलप करके फीटस बनाता है, जिसमें क्या है, ऑर्गन डेवलपमेंट हो रहा होता है। देख रहे हो उसकी आईज बन रही हैं, धीरे धीरे करके इसमें हार्ट, किडनी, लंग्स ये सब बनने लग जाते हैं। ठीक है, और ये सब प्रोसेस कहाँ हो रहा होता है, यूट्रस में हो रहा होता है। कहाँ होता है, यूट्रस में। चलो moving forward to the gestation period. अब गेस्टेशन पीरियड क्या होता है? गेस्टेशन पीरियड ना वो पीरियड होता है जिसमें आपका जाइगोट एक सिंगल सेल डिवाइड होकर के पूरा फुल ग्रोन फीटस बना देता है। फुल ग्रोन फीटस का मतलब हाथ, पैर, नाक, आंख उसके सब डेवलप हो जाते हैं। देख रहे हो ये बेबी, देख रहे हो ये बेबी, ये बेबी ना आपके यूट्रस के साथ अटैच होता है, और यूट्रस के साथ किससे अटैच होता है, प्लेसेंटा से अटैच होता है, जो भी मैं आगे आपको बताऊंगी। तो गेस्टेशन वो पीरियड होता है जिसमें आपका जाइगोट, जाइगोट ना डिवाइड करके पूरा प्रॉपर एक फुल ग्रोन फीटस में डेवलप हो जाता है। फुल ग्रोन फीटस का मतलब जिसमें सारे ऑर्गन्स वगैरह सब डेवलप हो गए हैं, उसको हम फीटस बोलते हैं। फुल ग्रोन फीटस में डेवलप होता है और उसमें वो कितना टाइम लेता है, नाइन मंथ्स का, नौ महीने का टाइम लगता है इस चीज़ में, जब एक जाइगोट सिंगल सेल पूरा डिवाइड होकर के एक फुल ग्रोन फीटस बनाता है। और ये कहाँ हो रहा होता है, यूट्रस में। इसी टाइम पीरियड को हम लोग गेस्टेशन पीरियड बोलते हैं। ठीक है, तो इजी पीजी वेरी इजी है, परेशान होने की जरूरत नहीं है। ठीक है, तो इसमें से ना एक एमसीक्यू का क्वेश्चन बन सकता है कि what is the approximate time duration of the gestation period, कि गेस्टेशन पीरियड का टाइम ड्यूरेशन कितना होता है। तो आपको पता होना चाहिए अप्रोक्सीमेटली वो नाइन मंथ्स का होता है। ठीक है, बाकी एक्सेप्ट दैट इसमें से एज सच कोई क्वेश्चन नहीं आ रहा होता है, और अगर आ भी रहा होता है तो वो ऐसे पूछ सकते हैं what are the post events in the fertilization, Post event in the fertilization का मतलब फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या क्या हो रहा होता है। फर्टिलाइज हो, होने के बाद इम्प्लांटेशन होता है, जहां पर आपका जाइगोट डिवाइड होकर के एम्ब्रियो बनता है और एम्ब्रियो फिर ओविडक्ट से निकल करके यूट्रस में आता है और यूट्राइन वॉल के साथ अटैच हो जाता है। तो ये हो गया इम्प्लांटेशन। इम्प्लांटेशन के बाद वो आपसे पूछेगा डेवलपमेंट क्या होता है, तो डेवलपमेंट मैंने आपको इससे पहले बताया कि डेवलपमेंट क्या होता है, ये होता है। डेवलपमेंट के बाद वो आपसे पूछेगा गेस्टेशन पीरियड क्या होता है, तो ये पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स है। पोस्ट फर्टिलाइजेशन इवेंट्स का मतलब फर्टिलाइजेशन होने के बाद क्या क्या होता है। तो हमारा फर्टिलाइजेशन होने के बाद ये सारे प्रोसेसेस होते हैं जिसमें आपको ये सारे पॉइंट्स लिखने पड़ेंगे। तो moving forward to the placenta. अब देखो ये जो प्लेसेंटा है ना, ये मोस्ट आस्क क्वेश्चन है आपका एग्जाम में, बोर्ड एग्जाम में, यूनिट एग्जाम में या मिड टर्म के एग्जाम में मैम आप लोगों से प्लेसेंटा के बारे में तो ज़रूर पूछेंगी। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि प्लेसेंटा होता क्या है और ये कौन सा रोल प्ले करता है, ये रोल इन द सेंस या इसका फंक्शन क्या होता है प्लेसेंटा का, प्लेसेंटा का फंक्शन क्या होता है। अब मैं आपको बता दूं, ये जो प्लेसेंटा होता है ना, ये डिस्क शेप होता है, डिस्क जैसे नहीं होती है, ये डिस्क शेप होता है ना, और इसमें ना फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस प्रेजेंट होते हैं। फिंगर लाइक प्रोजेक्शन या विलाय बोल सकते हो आप, sorry finger like projections present होते हैं, ठीक है। और उन फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस में ना बहुत सारे ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो जो आपका फीटस होता है, अब यहाँ पे बेबी नहीं बोलेंगे, जो गलती आप हमेशा करते हो एग्जाम टाइम में, बेबी लिख करके नहीं आना है, हमेशा फीटस लिखना, ठीक है। तो ये जो फीटस होता है, जो आपका डेवलप हो रहा होता है, ये फीटस ना इसी प्लेसेंटा से अटैच होता है। ये दिख रहा है आपको प्लेसेंटा, ये प्लेसेंटा ना यूट्रस में बनता है, ये यूट्राइन वॉल से अटैच होता है। मदर की जो यूट्राइन वॉल होती है, यूट्रस होता है, उसमें प्रेजेंट होता है ये प्लेसेंटा, डिस्क शेप होता है, है ना। और इसमें देखो फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस दिख रहे हैं, ये देखो फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस होते हैं, इनमें ना ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं। ये फिंगर लाइक प्रोजेक्शन से ये यूट्रस से अटैच होता है और एक ट्यूब निकल रही होती है। क्या निकल रही होती है? एक ट्यूब निकल रही होती है। जैसे कि ये ये मदर का यूट्रस हो गया, तो यहाँ पर ये ऐसे इस तरीके से फिंगर लाइक प्रोजेक्शन में प्लेसेंटा प्रेजेंट होता है, यहाँ पर आपका ये बेबी प्रेजेंट होता है और ये बेबी ना इसी प्लेसेंटा से कनेक्टेड होता है एक अम्बिलिकल कॉर्ड से। कि बहुत सारे बच्चों का ना ये डाउट होता है कि ये अम्बिलिकल कॉर्ड होती क्या है। ये अम्बिलिकल कॉर्ड एक ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है जो एक में बेबी से अटैच होता है, फीटस से अटैच होता है, बेबी नहीं बोलूंगी सॉरी, फीटस से अटैच होता है। फीटस से कहाँ पे अटैच होता है? जो आपकी बेली बटन होता है ना, बेली बटन जिसको नेवल बोलते हैं, ये नेवल से आपका अम्बिलिकल कॉर्ड फीटस से अटैच होता है और एक पार्ट में ये प्लेसेंटा से अटैच होता है, ठीक है। ये ये जो ये ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर दिख रहा है, इसको ही अम्बिलिकल कॉर्ड बोलते हैं, अम्बिलिकल कॉर्ड बोलते हैं। ये एक एक साइड से ये बेबी से अटैच होता है, बेली बटन से, या जिसको नेवल भी बोलते हैं, और एक साइड से ये प्लेसेंटा से अटैच होता है। और ये प्लेसेंटा किससे अटैच होता है? हमारे यूट्रस से अटैच होता है। तो आम, फिर क्या करता है, अब ये जो प्लेसेंटा होता है ना, इसका काम होता है मदर जो भी खाना खा रही है, जो भी न्यूट्रिएंट्स ले रही है, वो ब्लड के अंदर एब्जॉर्ब हो जा रहा है एसिमिलेशन होने के बाद, है। तो वो जो सारे न्यूट्रिएंट्स हैं, न्यूट्रिएंट्स पहुंचाने का काम करता है ये प्लेसेंटा। किसको न्यूट्रिएंट्स पहुंचाता है? फीटस को पहुंचाता है। तो पहला तो क्या करता है, ये न्यूट्रिएंट्स देने का काम करता है। उसके बाद अब बेबी ब्रीथ कर रहा है, सांस ले रहा है, तो उसको ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट होगी। तो ऑक्सीजन की रिक्वायरमेंट कौन पूरी करता है? ये प्लेसेंटा पूरी करता है। किसके थ्रू? जो मदर ऑक्सीजन इनहेल कर रही है वो ब्लड के अंदर डिजॉल्व होने के बाद थोड़ी बहुत ऑक्सीजन फीटस को भी पहुँचती है। किसके थ्रू? प्लेसेंटा के थ्रू पहुंचती है। ये कह सकते हैं ना, जैसे हम अपनी मम्मा से अटैच होते हैं तो ये अटैचमेंट होता है, एक लिंक ऑफ अटैचमेंट होता है फीटस का मदर से। ये लिंकेज होता है फीटस का मदर से। जैसे एक ब्रिज होती है ना, वो दो रोड को या दो प्लेसेस को ज्वाइन करती है, वैसे ही फीटस जो होता है वो मदर से ये प्लेसेंटा के थ्रू ही अटैच होता है। और ये प्लेसेंटा का काम क्या होता है? न्यूट्रिएंट्स प्रोवाइड करना, ऑक्सीजन प्रोवाइड करना, मदर की ब्लड में जो एंटीबॉडीज प्रेजेंट होती हैं वो बच्चे की बॉडी में, फीटस की ब्लड में मिक्स करना ताकि फीटस अपनी रक्षा कर सके, इम्यूनिटी आ सके, विटामिन्स, वाटर, ये सब देने का काम प्लेसेंटा का होता है। इवन जो बेबी आपका वेस्ट मटेरियल प्रोड्यूस कर रहा है, जो यूरिन प्रोड्यूस कर रहा है या फिर जो CO2 produce कर रहा है, वो भी मदर के ब्लड में ही ये मिक्स होकर के आ, बाहर एक्सक्रीट आउट किया जाता है। वो किसके थ्रू होता है? वो भी प्लेसेंटा के थ्रू ही होता है। तो प्लेसेंटा का मेन फंक्शन क्या हो गया? ये एक तो लिंकेज होता है फीटस का मदर के साथ, है ना, और दूसरा फंक्शन ये हो जाता है कि ये न्यूट्रिएंट्स, ऑक्सीजन, वाटर, एंटीबॉडीज और वेस्ट मटीरियल को एक्सक्रीट करने में हेल्प करता है फीटस के। ठीक, तो ये था आपका बहुत इंपॉर्टेंट सा क्वेश्चन जिसमें कभी-कभी ना आपको वो स्ट्रक्चर बनाने के लिए दे सकते हैं कि what is the structure of placenta and what what function it performs. तो ये दो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि प्लेसेंटा का रोल या फंक्शन क्या होता है और इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। तो इस पूरे सेक्शन में ना ये प्लेसेंटा तो बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, कंफर्म आएगा ये, है ना। और अगर नहीं आया ना तो कमेंट सेक्शन में मुझे बता देना कि मैम नहीं आया है। और एक चीज़ और कि अगर सेशन पसंद आया हो तो लाइक का बटन हिट कर देना, है ना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर भी कर देना। और अगर आप चाहते हो कि मैम से रिलेटेड कोई भी क्लास मिस नहीं हो, कोई भी इंपॉर्टेंट टॉपिक मिस नहीं हो, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। ठीक, चलो moving forward to the parturition. अब पार्चुरेशन क्या होता है, किसी को पता है पार्चुरेशन क्या होता है?
पार्चुरेशन होता है जो हमारा पूरा फुल्ली डेवलप्ड फीटस होता है उसका birth, birth of the, birth of the foetus. Foetus जब पूरा बन जाता है, उसके सारे ऑर्गन्स वगैरह सब कुछ डेवलप हो जाते हैं, तो उसके बर्थ को, बर्थ को हम पार्चुरेशन कहते हैं। अब इसमें होता क्या है पार्चुरेशन में, जो यूट्रस होता है ना मदर का, जिसमें फीटस प्रेजेंट होता है आपका, वो क्या होता है, रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन शो कर रहा होता है। अब यूट्रस भी एक मस्कुलर स्ट्रक्चर ही है, है ना, मस्कुलर बैग लाइक स्ट्रक्चर है, तो उसमें भी मसल्स प्रेजेंट होंगी, तो ये ना इसमें ना मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन होने लगता है, कॉन्ट्रैक्शन ऑफ मसल्स होने लगता है, जिसकी वजह से यूट्रस में से ना जो बेबी है वो बाहर आता है, किसके थ्रू, बर्थ कैनाल के थ्रू। कौन सा हमने बर्थ कैनाल बताया था, सर्विक्स और वजाइना। बर्थ बेबी बॉर्न हो जाता है आपका, है ना। तो movement of contraction of rhythmic contraction of muscles of uterus results in the birth of the baby, this process is known as parturition. अब क्वेश्चन ये आता है कि ये पार्चुरेशन होता कैसे है, ठीक है। तो इसके पीछे का रीजन ये है कि जो यूट्राइन मसल्स होती हैं ना, ये क्या करती हैं, आपके पिट्यूटरी ग्लैंड को, मदर के जो पिट्यूटरी ग्लैंड जो ब्रेन में प्रेजेंट होता है उसको सिग्नल भेजती हैं। ये मसल्स क्या करती हैं, सिग्नल भेजती हैं पिट्यूटरी ग्लैंड को, जो कि आपके ब्रेन में प्रेजेंट होता है। ये पिट्यूटरी ग्लैंड क्या करता है, कौन सा हार्मोन सिक्रीट करता है, ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन हार्मोन सिक्रीट करता है, और यही ऑक्सीटोसिन हार्मोन्स फिर यूट्राइन मसल का कॉन्ट्रैक्शन करवाता है। यही जो ऑक्सीटोसिन होता है यही यूट्राइन मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन कराता है। तो पहले सिग्नल भेजा मदर के यूट्रस ने पिट्यूटरी ग्लैंड तक और वो एक्टिवेट हो गया। वो एक्टिवेट होने के बाद वो ऑक्सीटोसिन हार्मोन कम अमाउंट में रिलीज करता है। धीरे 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 करके उसके यूट्राइन वॉल कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स होने लग जाती हैं। उसको पता चल जाता है, मदर को पता चल जाता है कि बेबी बॉर्न होने वाला है, उनको दर्द होने लग जाता है, ठीक है। और धीरे धीरे करके इसका लेवल ना बहुत बढ़ जाता है, जब एक्स्ट्रा बढ़ जाता है तो फिर एक्स्ट्रा एक्सट्रीम रिदमिक कॉन्ट्रैक्शन की वजह से आपका ये जो बेबी है ये थ्रू द बर्थ कैनाल बाहर आ जाता है। इसी प्रोसेस को हम पार्चुरेशन कहते हैं। और ये पार्चुरेशन किसकी वजह से होता है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन की वजह से होता है, जो पिट्यूटरी ग्लैंड सिक्रीट करता है। और पिट्यूटरी ग्लैंड को एक्टिवेट कौन करता है, यूट्राइन की मसल्स एक्टिवेट करती हैं कि अब जो फीटस है वो फुल्ली ग्रोन हो चुका है, उसका बॉडी से बाहर आने का टाइम हो गया है। तो फिर वो पिट्यूटरी ग्लैंड को और सिग्नल सेंड करते हैं, वो ऑक्सीटोसिन हार्मोन रिलीज करता है और फिर पार्चुरेशन होता है। तो this was all about the female reproductive system, है ना। मैंने आपको बीच बीच में इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो बताए प्लेसेंटा से रिलेटेड, बाकी एमसीक्यू से रिलेटेड, वो अच्छे से प्रिपेयर करके जाना। यू फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम का डायग्राम बहुत अच्छे से प्रिपेयर करके जाना, उसके सारे पार्ट्स के फंक्शन अच्छे से प्रिपेयर करके जाना, और प्लेसेंटा को तो सबसे अच्छे से प्रिपेयर करके जाना ही जाना है। उससे रिलेटेड एक क्वेश्चन तो हंड्रेड एंड वन परसेंट आपके एग्जाम में आएगा ही आएगा।
तो आज का आपका होमवर्क क्वेश्चन होने वाला है कि what is the role of placenta. तो अब आप मुझे ना कमेंट सेक्शन में बताना कि आपने आज प्लेसेंटा के बारे में क्या पढ़ा और प्लेसेंटा का रोल एक्चुअली में होता क्या है, ताकि मैं नेक्स्ट सेशन में अपने आपको होमवर्क का रॉक स्टार बना सकूं। वैसे तो आप सब मेरे प्यारे से सेल्स और रॉक स्टार हो ही ऑलरेडी, लेकिन do let me know in the comment कि ये होमवर्क क्वेश्चन का आंसर क्या होने वाला है। और अगर आपको सेशन पसंद आया हो तो लाइक कर देना, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देना जिसको इस टॉपिक में प्रॉब्लम हो रही है। और अगर आप चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब भी कर देना डेली अपडेट्स के लिए। और इससे रिलेटेड एक टेलीग्राम लिंक, टेलीग्राम चैनल भी है जिसका लिंक आपका ना सेशन के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। वहाँ जाओगे तो आपको इस सेशन के सारे नोट्स अवेलेबल हो जाएंगे पीडीएफ के फॉर्मेट में। तो चैनल को ज्वाइन करना मत भूलना, सेशन को लाइक करना भी मत भूलना और सब्सक्राइब करना भी मत भूलना। तो चलो आज का सेशन ख़त्म होता है हमारा यहीं पर। घंटी बजा देना, जैसे स्कूल में घंटी बजने पे बड़ा खुश हो जाते हो। तो फिर मिलेंगे चलते चलते अपने नेक्स्ट सेशन में। Bye bye.